Hello guys, welcome to my channel Learn With Mir. दोस्तों आज हम बात करेंगे ducting systems के बारे में। डक्टिंग होता क्या है, इसका फंक्शन क्या होता है और क्यों हम डक्टिंग यूज़ करते हैं। तो duct बेसिकली होता है पाइप, या हम कह सकते हैं एक पैसेज होता है जो एयर को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करता है। तो सिंपली ये duct होता है। तो duct का फंक्शन क्या होता है, मान लो अगर कहीं पे हमें कूलिंग करनी है तो duct जो है कूलिंग यूनिट से और जो हमें कूल स्पेस करनी है वहाँ तक एयर ले जाने का काम करते हैं। तो उसमें होता है सप्लाई एयर जो हम यहाँ से सप्लाई करते हैं, और रिटर्न एयर होता है जो वहाँ से वापस आता है, और एग्जॉस्ट एयर जो बाहर हमें एयर फेंकना होता है। तो ये तीन चीज़ें इसमें आती है। तो duct का यूज़ हम क्यों करते हैं, बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ। मान लो ये कोई तीन एरिया है हमारे पास, जोन फर्स्ट, जोन सेकंड और जोन थर्ड। तो यहाँ पे हमें cooling load one T R चाहिए, यहाँ पे भी cooling load one T R चाहिए और यहाँ पे भी कूलिंग लोड हमें वन टी आर चाहिए। तो इनके लिए हमें अलग-अलग से इसका जो है कूलिंग यूनिट अलग से लगाना पड़ेगा, इसका हमें अलग से कूलिंग एक one T R cooling unit लगाना पड़ेगा, इसके लिए भी one T R cooling unit हमें अलग से लगाना पड़ेगा। तो वो क्या होगा, उसमें जो है आउटडोर स्पेस भी ज़्यादा लगेगा और जो कॉपर पाइप होगा, होगा अलग-अलग, इसके लिए अलग लगेगा, इसके लिए अलग लगेगा, इसके लिए भी अलग लगेगा, तो वो भी बहुत ज़्यादा होगा। तो हम क्या करते हैं, इनका जो है सम अप करते हैं, यानी कि इसका टी आर वन टी आर, इसका वन टी आर, इसका वन टी आर। तो ये जो है तीन जो इसके टी आर है, थ्री टी आर जो है, उसका हमें एक ही थ्री टी आर का हम एक ही बाहर एक कूलिंग यूनिट लगाते हैं, जहाँ पे हम क्या करते हैं फिर डक्टिंग के ज़रिए यहाँ पे अपने वन टी आर पहुँचा देते हैं, यहाँ पे भी वन टी आर पहुँच जाता है, यहाँ पे भी वन टी आर पहुँच जाता है। इससे क्या होता है, आउटडोर स्पेस भी बच जाता है और कॉपर पाइप जो हमें लगेगा वो भी बच जाता है। तो ये डक्टिंग का काम होता है सिंपली। बाहर से एक ही कूलिंग यूनिट लगा के डक्टिंग के ज़रिए हम एयर जो है कंडीशनर स्पेस तक पहुँचाने का काम होता है। तो ये सिंपली होता है डक्टिंग का काम। अब डक्टिंग में जो है टाइप्स है उनके बारे में हम बात करेंगे। बेसिकली तीन टाइप्स के duct होते हैं बेस्ड ऑन वेलोसिटी। वेलोसिटी के बेस पे अगर हम देखेंगे तो हाई वेलोसिटी duct होता है और लो वेलोसिटी होता है। और बेस्ड ऑन शेप, शेप की अगर बात करेंगे तो रेक्टेंगुलर होता है, राउंड होता है, ओवल शेप होता है और स्क्वेयर्ड होता है। और प्रेशर की बात करेंगे तो हाई प्रेशर duct होता है, मीडियम प्रेशर duct होता है और लो प्रेशर duct होता है। तो हाई वेलोसिटी जो होता है ये इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस के लिए यूज़ होता है, जहाँ पे भी कोई इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ में हम यूज़ करते हैं, कोई बड़ा प्लांट है, वहाँ पे हाई वेलोसिटी जो है वो हम यूज़ करते हैं। और जो लो वेलोसिटी वाला ये रेजिडेंशियल एप्लीकेशंस के लिए हम यूज़ करते हैं। मान लो कोई बिल्डिंग है या, या ऑफिस है तो वहाँ पे हम जो है लो वेलोसिटी यूज़ करते हैं। तो ये टाइप्स हो गया डक्ट्स के।
अब बात करेंगे material used for ducting. Ducting के लिए कौन सा मटेरियल हम यूज़ करते हैं। तो पहला जो आता है galvanised metal mild steel, G I. G I material अक्सर आपने सुना होगा और ये बहुत कॉमनली यूज़ होता है डक्टिंग के लिए। इसका क्या होता है, कॉस्ट भी उसका बहुत कम होता है और जो है मैन्युफैक्चर्ड, ये जो है हम मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, कोई भी शेप हम उसको दे सकते हैं, यानी कि जिस शेप का भी हमें duct चाहिए, रेक्टेंगुलर, राउंड, ओवल, स्क्वेयर, तो जी आई duct जो है उसको हम कोई भी शेप दे सकते हैं। तो ये मोस्टली यूज़ होता है एप्लीकेशंस में और कॉस्ट भी उसका कम होता है। और दूसरा जो आता है एल्युमिनियम डक्टिंग। एल्युमिनियम डक्टिंग जो है ये हम क्लीन रूम्स में यूज़ करते हैं, या हॉस्पिटल हो गया, ऑपरेशन थिएटर हो गया, जहाँ पे हमें बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत कम चाहिए तो वहाँ पे एल्युमिनियम डक्टिंग यूज़ होती है। अब ये खाली क्लीनिंग के लिए यूज़ होती है, क्यों ये दूसरी जगह क्यों यूज़ नहीं होती? क्योंकि उसका थोड़ा कॉस्ट ज़्यादा होता है, तो क्लीनिंग के लिए हमें यूज़ करना ही पड़ता है क्योंकि बैक्टीरियल ग्रोथ इसका कम होता है, तो इन्फेक्शन का वहाँ पे बहुत कम खतरा रहता है और उसका क्या है, रस्टिंग भी नहीं होता है, इसलिए वहाँ पे जो है क्लीनिंग के लिए हम एल्युमिनियम डक्टिंग यूज़ करते हैं। और तीसरा जो है P I ducting, pre insulated material. ये जो है ये डक्टिंग ये हम यूज़ करते हैं, उसका वेट जो है बहुत ही कम होता है और आजकल ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस में। इसका वेट बहुत कम होता है और जो है उसको बहुत कम टाइम लगता है मैन्युफैक्चर करने में, यानी कि अगर आप इसका ये यूज़ करते हो तो इसमें ज़्यादा टाइम आपको मैन्युफैक्चर बनाने में भी नहीं लगेगा और वेट भी उसका बहुत ही कम होता है। और फोर्थ जो आता है वो होता है फैब्रिक मटेरियल। ये जो है ये टेम्प्रेरी यूज़ के लिए होता है। मान लो कोई भी एग्जीबिशन हॉल है दो दिन के लिए या पाँच दिन के लिए, वहाँ पे हम ये फैब्रिक मटेरियल यूज़ करते हैं। उसके बाद जैसे हमारा काम हो गया तो फोल्ड करके हम उसको फिर से बांध के लेके जा सकते हैं साथ में। तो ये फैब्रिक मटेरियल होता है, ये टेम्प्रेरी यूज़ के लिए होता है, जैसे एग्जीबिशन हॉल वगैरह हो गया। तो ये सारी चीज़ें डक्टिंग के बारे में थी। तो अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि डक्टिंग का जो है एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो हम अगले वीडियो में इंशाल्लाह बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप इसको लाइक कीजिए, share कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को। Thank you.